प्रश्न संख्या 9 से 13 तक दिए गए परिच्छेद पर आधारित हैं। परिच्छेद को पढ़ने की आवश्यकता नहीं, आपके पास होगा, आपके सामने होगा। परिच्छेद में जो ई कॉमर्स या ई व्यापार या इलेक्ट्रॉनिक माध्यमों के से किया जाने वाले व्यापार बढ़ रहा है भारत में, देश में, तो इसके विभिन्न पहलुओं पर चर्चा की गई है। हम प्रश्नों पर आते हैं। प्रश्न संख्या 9 कि इस परिच्छेद द्वारा दिया गया सर्वाधिक महत्वपूर्ण संदेश क्या है? चार विकल्प दिए गए हैं। विकल्प ए, ई कॉमर्स के कानूनी ढांचे के लिए विक्रेता और समूह के अधिकार और उन्मुक्ति को परिभाषित करना आवश्यक है। विकल्प बी, डॉक्टरों द्वारा सुझाई गई दवाओं की बिक्री हेतु समूहक को उत्तरदायी नहीं ठहराया जा सकता है। विकल्प सी, कमजोर ई कॉमर्स का दिशा निर्देश और दवा गुणवत्ता नियंत्रण के अभाव से निपटने के लिए आवश्यक है कि डॉक्टरों द्वारा सुझाई गई दवाओं की इस प्रकार की बिक्री समाप्त कर दी जाए। विकल्प डी, उपभोक्ताओं के क्षति को कम करना सभी नियामक अधिनियमों और प्रतिमानों का अंतिम लक्ष्य है। तो यदि इस प्रश्न के उत्तर के लिए हम पूरे परिच्छेद को का विहंगावलोकन करें, एक सरसरी दृष्टि डालें, तो पता चलता है कि विकल्प सी प्रश्न का सही उत्तर है। पूरे परिच्छेद में इस बात पर चर्चा की गई है कि कमजोर ई कॉमर्स का दिशा निर्देश और दवा गुणवत्ता नियंत्रण के अभाव से निपटने के लिए आवश्यक है कि डॉक्टरों द्वारा सुझाई गई दवाओं की इस प्रकार की बिक्री समाप्त कर दी जाए। और इसे किस प्रकार किया जाए, किस तरह से अवसंरचनात्मक विकास और बाकी व्यवस्थाएं की जाएं, इसकी चर्चा की गई है परिच्छेद में। तो प्रश्न का सही उत्तर विकल्प सी है। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 10, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन दिए गए हैं और आपको यह बताना कि दोनों कथनों में से कौन सा कथन सही है, या दोनों ही कथन सही हैं या दोनों ही कथन सही नहीं हैं। कथन एक, स्नैपडील के विरुद्ध डॉक्टरों द्वारा सुझाई गई दवाओं की बिक्री की सुविधा प्रदान करने के लिए गलत रूप से कार्रवाई की गई। विकल्प दो, संदिग्ध दवाओं के विरुद्ध मरीजों को जागरूक करने का उत्तरदायित्व चिकित्सकों का भी होना चाहिए। तो इस प्रश्न के उत्तर के लिए यदि हम प्रथम कथन के संदर्भ में परिच्छेद पर विचार करें तो हम इस पंक्ति को देख सकते हैं कि स्नैपडील के विरुद्ध औषधि और प्रसाधन सामग्री अधिनियम तथा जादुई उपचार आपत्तिजनक विज्ञापन अधिनियम के अंतर्गत रिपोर्ट दर्ज हो चुकी है, जबकि कंपनी तर्क दे सकती है और देगी कि वह विक्रेता नहीं है। जिसके अनुसार कथन एक सही नहीं है, क्योंकि डॉक्टरों स्नैपडील के विरुद्ध जो कार्रवाई की गई वह एक विधिवत अधिनियमित कानून के अंतर्गत की गई। कथन दो के संदर्भ में हम इस पंक्ति को देख सकते हैं कि भारतीय चिकित्सा संघ अवसर पड़ने पर श्रमिक संघ के रूप में कार्य करता है, जो उत्तरदायी संघ के बजाय उपभोक्ता के प्रतिशोध से चिकित्सकों के लिए ढाल का काम करता है। भारतीय त्वचा विशेषज्ञों के एक निकाय द्वारा उच्च स्टेरॉयड त्वचा क्रीम के उपयोग के विरुद्ध उपभोक्ताओं को चेतावनी दी गई है, जो यदि नट नेट द्वारा नहीं तो देश भर में काउंटरों के माध्यम से बेची जाती है, जो परंपरा के बजाय अपवाद अधिक है। तो इसके अनुसार यह पता चलता है कि कथन दो सही है। इन पंक्तियों से निष्कर्ष निकाला जा सकता कथन दो सही है और प्रश्न का सही उत्तर विकल्प बी है। अगला प्रश्न प्रश्न संख्या ग्यारह, कि परिच्छेद के अनुसार दवाओं में ई कॉमर्स, अब ये एक वाक्यांश के रूप में दिया गया है, दवाओं में ई कॉमर्स आगे कथनों के रूप में तीन वाक्यांश दिए गए हैं। पहला, विक्रेताओं और समूहकों के लिए कठोर दिशा निर्देश के अंतर्गत नियंत्रित होना चाहिए। दूसरा, प्रस्तावित नियम समूह वैश्विक अभिस्वीकृत तक बंद होना चाहिए। तीसरा, ऑनलाइन लेन देन के नियमन के पश्चात ही इसे शुरू होना चाहिए। तो इस प्रश्न के उत्तर के लिए हम सर्वप्रथम जो पहला वाक्यांश है या पहला कथन है उसके संदर्भ में इस पंक्ति को दे सकते हैं कि ई कॉमर्स हेतु कानूनी ढांचे की आवश्यकता समय की मांग है, जो वर्तमान उपभोक्ता केंद्रित कानूनों को ध्यान में रखते हुए विक्रेता और समूह के अधिकार और उन्मुक्ति को स्पष्ट करता हो। इसके अनुसार कथन एक सही है। कथन दो कहीं भी परिच्छेद में उल्लिखित नहीं है और नहीं ऐसा कोई संकेत दिया गया है, इसे कोई न ऐसा कोई निष्कर्ष निकाला जा सकता है, इसलिए कथन दो गलत है। कथन तीन के संदर्भ में हम इस पंक्ति को संदर्भ में ले सकते हैं, इन पंक्तियों को ले सकते हैं कि ऑनलाइन मंचों के दुरुपयोग, असावधानी या स्वेच्छापूर्वक जो उपभोक्ता के लिए नुकसानदेह है की रोकथाम को सुनिश्चित करने हेतु तो अधिक कड़े नियमनों की आवश्यकता है। ऑनलाइन लेन देन का नियमन करने में भारत यूएस के अनुभव का लाभ उठा सकता है, जहां इस प्रकार के विषय पर उत्सुकता से चर्चा की जाती है और इसमें अमेजन और उबर जैसी विविध कंपनियों की भूमिका भी शामिल होती है। तो इससे पता चलता है कि कथन तीन भी निष्कर्षित नहीं किया जा सकता है, इसलिए प्रश्न का सही उत्तर विकल्प ए है, केवल पहला वाक्यांश या कथन सही है। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या बारह। दो कथन दिए गए हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और आपको यह बताना है कि दोनों कथनों में से कौन सा कथन सही है, या दोनों ही कथन सही हैं या दोनों ही कथन सही नहीं है। कथन एक, कई कंपनियां जानबूझकर अपने लाभ के लिए ऑनलाइन मंच का दुरुपयोग करती हैं। कथन दो, अपने बचाव में स्नैपडील ने तर्क दिया है कि वह समूहक है, न कि विक्रेता।
तो इस प्रश्न के उत्तर के लिए हम परिच्छेद पर विचार करें तो पता चलता है कि दोनों ही कथन गलत हैं। परिच्छेद कथन एक के संदर्भ में, कथन एक के संदर्भ में हम इन पंक्तियों पर विचार कर सकते हैं, इस पंक्ति पर विचार कर सकते हैं कि ऑनलाइन मंचों के दुरुपयोग असावधानी या स्वेच्छापूर्वक जो उपभोक्ता के लिए नुकसानदेह है, इस पंक्ति का हिस्सा है। इसके अनुसार यह पता नहीं चलता है कि कई कंपनियां जानबूझकर अपने लाभ के लिए ऑनलाइन मंच का दुरुपयोग करते हैं, ऐसा कोई निश्चित निष्कर्ष नहीं निकाला जा सकता है। कथन दो के संदर्भ में हम इस पंक्ति का को देख सकते हैं कि जबकि कंपनी तर्क दे सकती है और देगी कि वह विक्रेता नहीं है। स्नैपडील के विरुद्ध औषध प्रसाधन औषधि और प्रसाधन सामग्री अधिनियम तथा जादुई उपचार अधिनियम के अंतर्गत रिपोर्ट दर्ज हो चुकी है, जबकि कंपनी तर्क दे सकती है और देगी कि वह विक्रेता नहीं है। इससे पता चलता है कथन दो भी सही नहीं है, क्योंकि बचाव में स्नैपडील ने तर्क दिया नहीं है। बताया जा रहा है कि वो दे सकती है, अभी तक दिया नहीं है, वह दे सकती है, तो कथन दो भी गलत है और प्रश्न का सही उत्तर विकल्प डी है, अर्थात दोनों कथन गलत हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या तेरह, कि परिच्छेद के अनुसार औषधि उद्योग में केवल वैश्विक स्तर पर स्वीकृत मानकों के अभाव के कारण ही मिलावटी दवाओं का उत्पादन और वितरण नहीं होता है, बल्कि यह भी तथ्य है कि, अब दो तथ्य दिए गए हैं, दो कथन दिए गए हैं, दो सूचनाएं दी गई हैं। पहला कथन है कि भारतीय चिकित्सा संघ उपभोक्ता की पीड़ा के प्रति उदासीन है। दूसरा कथन है कि औषधि निरीक्षण अभिकरण क्षमता और कार्मिकों की पर्याप्त संख्या के अभाव में गुणवत्तापूर्ण सामग्रियां सुनिश्चित नहीं कर पाते हैं। तो आपसे ये पूछा गया है कि दोनों में से कौन सा कथन सही है, या दोनों कथन सही है या दोनों कथन सही नहीं है। तो दोनों कथनों के संदर्भ में हम परिच्छेद पर विचार करें। पहले प्रथम कथन के संदर्भ में इस पंक्ति को हम देख सकते हैं कि साथ ही भारतीय चिकित्सा संघ अवसर पड़ने पर एक श्रमिक संघ के रूप में कार्य करता है, जो उत्तरदायी संघ के बजाय उपभोक्ता के प्रतिशोध से चिकित्सकों के लिए ढाल का काम करता है, जिसके अनुसार कथन एक सही है। कथन दो के संदर्भ में हम इस पंक्ति का संदर्भ ले सकते हैं कि औषधि निरीक्षण अभिकरण गुणवत्ता और प्रशिक्षित कार्मिकों की संख्या की दृष्टि से चिंताजनक रूप से कुसज्जित हैं। इससे पता चलता है कि कथन दो भी सही है और प्रश्न का सही उत्तर विकल्प सी है।